आपको सीधे दिल्ली लेके चलते हैं जहां प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी क्या कुछ कह रहे हैं आपको सुरवाते हैं नहीं करोगे ऐसा पर सकता है आज चुपा करके करना है चोरी चुपी से करना करेंगे नहीं करेंगे यह क्या बच्पन खो दिया आप लोगों ने अरे बच्पन तो बचा रहना चाहिए आपका बच्पन खो गया है जिसको यह मन न करें कि मंभी पापा करके यह बताओंगा यह कहूंगा उनको यह सुनाओंगा फिर को आपने बच्पन खो दिया आपका तो फिर भी मन करेंगा बताने का तो आपको अलग खुला नहीं छोड़ते हैं ममी पपा, पीछे लगे रहते हैं, उनको भरोसा नहीं है, छोटे बच्चे हैं क्या करेंगे, ऐसा ऐसा है लग रहा है ना, आगली बार बताईए उनको, मुझे आकले कहीं जाने दो देखें, थोड़ी देर पहले आप सभी को जब परिचा हो रहा था, तो मैं सच मुझ में बहुत हरान था, इतनी कम अलम है, जिस प्रकार से आप सभी ने अलग अलग शेत्रों में कुछ न कुछ करके दिखाया है, कोई प्रयास किया है, कोई काम किया है, आपको तो समाधान हो गई हो गा, लेकिन आज के बाद आपको कुछ और करने का मन कर जाएगा, और अधिक अच्छा करने का इरादा हो जाएगा, और मैं समझता हूँ कि यह सारे जो एवर्ड बगेर होते हैं, वो आखरी मुकाम नहीं होता है, एक प्रकार से यह बिगिनिं करता है, तो मन को अच्छा लगता है, तो एक प्रकार से यह जिन्दगी की शुरुवात है, और आपने मुश्किल परिस्तितियों से लड़ने का सहथ दिखाया, आप मैंसे कुछ भीर बालक है, कुछ ऐसे भी हैं, जनों गंबीर बिमारियों से लोगों को बहार निकालने के सब्सक्राइब के लिए, एज ओफ लिविंग के लिए, कहीं नए-ने इनविशन कीए, किसे ने आर्ट अंड कल्चर में, किसे ने स्पॉर्ट में, तो किसे ने शिक्षा साहित में, तो किसे ने समाज सेवा में, विवितताओं से भरा हुआ आपका योगदान रहा है, आप आपने समाज के प्रती, राश के प्रती, अपनी डूटी, आपने देखा ओक मैंने लाल के लिए से एक बात कही थी, कुछ याद है किसी को, लाल के लिए से कुछ कहा था, याद है, बहुत कुछ कहा था, कुछ भी कहोगे तो सथ निकलेगा. एक बात मैंने कही थी, कर्तब्य पर बल, ज्यादा तर हम अधिकार पर बल देते हैं, अब देश की आजादी को 35 साल होने रहे हैं, तो कब तक कर्तब्य पर बल देंगे, अधिकार पर बल देते रहेंगे, अब कर्तब्य पर बल देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, नहीं सब सहमत हैं चलिए हम आज एक कानून पास कर दिया देखें आप अपने समाज के प्रती राज के प्रती अपनी ड्यूटी से और उसके लिए जिस प्रकार से जागरुख है यह सिर्ब आपके माता-पिता को नहीं आपके परिवार जनों के लिए जो भी आपके बारे में जानेगा उन सब को गर्व होगा उनको पक्का गर्व होगा देखें मैं काम करूंगा आप सबकी फोटू के साथ मैं आज आपकी जो स्टोरी है उसको मैं सोशल मीडिया में दुनिया से शेयर करूंगा हर इंडिविजल कैसे आपने किया है कहां से आए है कैसा रहा है मैं लिखूंगा उसमें लेकि कुछ गल्टी हो जाए तो फिर आप नाराज मत हो जाना है कभी कभी जानकारियों में गल्ती हो जाती है देखें दोस्तों आप सब कहने को तो बच छोटी आई उक्या है कम आई आपको पता है आपने जो काम किया है उसको करने की बाद छोड़ दीजिए सोचने में भी बड़े बड़े लोगों को पसेने छूड़ जाते हो आप पैसे जिन्हों ने इनोविशन किया होगा जब अपने टीचर को बता होगा तो टीचर भी कहता है तो मेरा परेशान मत कर तुम जाओ उनका दिमाग खपा देओं तो टीचर भी ना राज़ जाते होगे मुझे पढ़ाता होगा ये बच्चा इतना ब्राइट है ये मेरे पल्ले कैसे पढ़ जाया ये मुझे पढ़ाता है ऐसा होता है जै देगे मैं एक बात पता हूँ आपको आप अपने सभी फ्रेंड्स और टीचर्स को जरूर बताईएगा मैं आप सभी विवास आत्यों कि ऐसे सहासिक काम के बारे में जब भी सुनता हूँ आपसे बात्तीत करता हूँ तो मुझे भी प्रेणा मिलती है आपसे मैं भी कुछ सीखता हूँ अभी एक बच्चे ने मुझे पूशा कि आप इतना काम करते हैं तो मा की याद नहीं आती है याद करता हूँ तो सब ठकान उतर जाती है साथियों आप जैसे बच्चों के भीतर छुपी इस प्रतिभा को प्रोसाइद करने के लिए ही यह राष्ट्रिय पूरस्कारों का दायरा बढ़ाया गया है और यह सिर्फ आपको पूरस्कार मिल रहा ऐसा नहीं है इस अवसर के कारण देश भर के बच्चों का इन चीजों पर ध्यान जाता है एक प्रकार से आप उनके लिए हीरो बन जाते हैं आप उनके लिए इंस्पिरेशन बन जाते हैं जमुकेश्मिन में बैठा हुआ कोई बच्चा होगा लदाख में बठा हुआ बच्चा होगा नागालिन में बैठा हुआ बच्चा होगा को केरल के किसी बच्चे की कथा सुनेगा तो इसको अच्छा हमारे देश के बालक ऐसा कर रहे हैं यह अपने आप में कई गुना इसका प्रभाव प्यादा होता है, इसकी तरंगे चलती रहती है, बेवस लगातार नीचे प्रभावित करते रहते हैं, और इसलिए इन चीजों के दरब इन घटनाओं को कभी कम नहीं आकना चाहिए, उसका अपना एक महत्वा है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, जब नाम हो जाए, अकभार में तस्वीर सब जाएं, तो फिर हम भी जमीन से दो-तिन फिट उपर चलते हैं ना, फिर पैर जमीन पर नहीं पढ़ते हैं, ऐसा हो जाता है ना, फिर गर में भी, देखिए मुझे कोई काम बत होता है, मैं नेशनल करोगे आप लोग, पैर जमीन पर रखोगे, अधिक्तम लोगों के जीवन में दो पड़ावाते हैं, एक सहज बाव से अच्छा करता चला जाता है, और जब कहीं रेकनाइज हो जाता है, फिर जाने अंजाने में हवा भर जाती है, और फिर वो उसी में रहता है, आगे प्रतिया नहीं कर पाता है, उसको लगता है बस हो गया, फोटू छप गया, दिल्ली हो आया, रात्पदी भवन हो आया, अब क्या है, जिन्गी बस हो गया, जिन्गी इतनी छोटी नहीं है, दूसरे वो लोग होते हैं, अगर कुछ किया, किसे कही रेकनाइज हुआ, तो उस मैं इसि को अपनी प्रतिग्या बना देते हैं, उसी मैं से पुर्सार्त करने के रास्ते खोथे रहते हैं, और वे नहीं नहीं चीजों को हासिल करने के लिए रुकते नहीं, ठकते नहीं मैं चाहूँगा कि आप कभी भी अपने जीवन में कोई दूसरे प्रकार के आदतों को गुसने ही मत देना अभी जो हुआ है वो कुछ नहीं ऐसा ही मान के जाईए ठीक है अभी तो मुझे बहुत कुछ करना है देश को बहुत कुछ देना है खुद को हर प्रकार से तैयार करना है यह अगर जजबा लेकर के जाते है तो आप देखिए आपको इस अवसर का बहुत बड़ा आनन्द मिलेगा उसमें से कुछ नया सीखने को मिलेगा तो बताईए पहले रास्ते पर जाएंगे कि दूसरे अचा पहले पर जाएंगे इतने हाथ उपर कि यह कितने लोग हैं जो पहले रास्ते पर जाएंगे अच्छा ये बताईए जो दूसरे रास्ते पर जाएंगे कौन है इसका मतलब आप मेरी बात समझे नहीं मैं ये कह रहा था कि एक रास्ता वो होता है जो पहला रास्ता की जिसम है इसको आप अंतीम नहीं मानते हैं इसको आप शुरुवात मानते हैं आपके पैर जमीन से उखड नहीं जाते हैं अब हवा में उठने नहीं लगते हैं और कुछ और अधिक करने का संकल पकरते हैं ये पहला रास्ता है दूसरा ये बहुत हो चुका अब पोटू छब गई तिवी में आ गए अब क्या करना है सो जाओ तो बताईए पहला रास्ता की दूसरा पका देखिए पहले गलती की थे न अच्छा मैं आप से कुछ सवाल पूछता हूँ आप में से कौन इतने लोग हैं जिनको दिन में चार बार याद किजिया डेली चार बार पसीना आता है भरपूर पसीना आता है पूरा पसीना पसीना सरीर हो जाता है ऐसे कोई भी सिजर हो ठंडी हो गर्मी हो जिसको चार बार दिन में चार बार पूरा पसीना निकलता है कितने हैं कैसे निकलता है, दूप में खड़े रहते हैं, और कोई, पसेना ही पसेना हो जाता है, अच्छा, देखिए, एक भी बालक ऐसा नहीं होना चाहिए, अपने दोस्तों को भी बताएगे, कि जिसको दिन में चार बार पसेना नहीं आए, ऐसा एक भी बालक नहीं होना चाहिए, मुझे एक मार किसी ने बहुत साल पहले पूछा था, कि आपके चहरे पर इतना तेज क्यों है, तो मैंने बड़ा आसान जवाब दिया था, मैंने गा, मेरे सरी में इतना पसीना निकलता है, महनत करता हूँ, और मैं उसी पसीने से मानिस करता हूँ, इसलिए चमक जाता है, अच्छा आप पैसे कितने लोग हैं जो पानी पीते हैं तो खड़े-खड़े पीते हैं बैट करके नहीं पीते हैं ऐसे कितने लोग हैं कि देखिए पानी जब पीते हैं तो बैट करके पीजिए छोटी चीज है लेकिन आपको जाकर के उसका सास्त्र कोई समझाएगा मैं उसके चक्र में नहीं पढ़ता हूं यह करेंगे यह अच्छा आपने से कितने हैं जो पानी दभाई की तरह पीते हैं कुछ लोग होंगे जो पानी जूस की तरह पीते होंगे पानी का भी आनंद लेते होंगे कुछ लोग होते होंगे दभाई की तरह आपका कितने हैं जो पानी को पानी का बजा लेते हैं पानी का टेस्ट करते हैं नहीं करते होंगे आप कोशिश कीजिए पानी का टेस्ट होता है वो शरी को भहुत फायदा करता है आप उसको एंजोई कीजिए दभाई की तरह ऐसे पानी लगा दिया ऐसा मत कीजिए करेंगे आप कहेंगे क्या फायदा मां तो कह रही पढ़ा ही कर और मैं पांच मिनिट तक पी रहा हूँ जगड़ा हो जाएगा ना कभी-कभी मां दूड लेकर करें मां को काम है विच आप जैफेती को इसा होता है ना कौन से शाज भी कभी वह हुत इए चोटी चोटी चीजे होती है हमने बच्पन में शरीर को जयो आदते डाली होती है वो जीवन हरकामा दी है और मन में वो एकदम से फिट बैठ जाता है आपको मालूम है देश में अभ्यान चल रहा है फिट इंडिया पता है कितनों को मालूम है तो फिट इंडिया के लिए किस दरजी के पास जाते हो किस ट्रेलर के पास जाते हो कौन फिट इंडिया के लिए ट्रेलर के पास कौन जाता है तो क्या करते हैं फीट इंडिया के लिए कोई बताएगा ने क्या करते हैं एक्सेसाइज कहने से थोड़ा बता है कोई कहेगा मैं सुरी नमस्कार करता हूँ कोई कहता है मैं साइकलिंग करता हूँ कोई कहता है मैं स्विमिंग करता हूँ क्या करते हैं योगा है अजया अपने से कितने लोग है फटा फट पैर पर चड़ जाते हैं फिर उतर जाते हैं घर वालों को चिलाना पाई नीचे उत्रों नीचे उत्रों ऐसे कितने लोग है देखे साहस यह हमारे स्वभाव में होना चाहिए यहां पैर रखूंगा तो गिर जाओंगा तो यह करूंगा तो आसे जिनकी नहीं जीते हैं साहस के बिना जीवन संभव नहीं है और छोटी-छोटी चीजों का साहस करने की आदद बनाओगे तो आगे चल करके वो भी बहुत काम आएगा और आप जैसे लोग जब करेंगे न तो बागी पचास लोग देखेंगे अरे देखो यह भी करता है इतना अबाड लेकर आया पिरभी इतनी मेहनत करता है इतना हम नमान संभान लेकर के आया लेकिन देखेंगे यह काम कर रहा है तो क्या होगा भूत हो को प्रेणा मिलेगी करोगे पक्का करोगे तो कल पर्षोच ज़ेश्विश जन्वरी की तेरी है तो शिखाया गया होगे ऐसा ऐसे करो दाइने यह नहीं बताया, जीस तरफ लोग होंगे उस तरफ करना है, हम तो होंगे देगे 5-10 मिटर तक ही होंगे, बात में तो बहुत भीड़ो होती है, ऐधा दोनों ऐसा ऐसा हो, चलिए मुझे बहुत अच्छा लगा, आप लोग एंजोई कीजिए, और दिल्ली में बहुत कुछ द जगा पर जाईए, लाल कीरे में आपको मालूम होगा, नेता जी सुभाद बाभू के लेकर के, करांतिकारियों के लेकर के, बहुत अच्छा मुझेम बना है, देखेंगे आप लोग, देखेंगे आए, ले जाने वाले हैं, कल है, पका, अच्छा वार मेमरेल देखा, नहीं नाम पढ़कर के, लिखकर के ले जाना है, अगर मोबाइल फॉन है, तो उसकी फोटो निकाल के ले जाना है, देखें, करना टक के, ये वीर शहीद का नाम है, उसका फोटो, लेके जाना चाहिए, किसो को दिखाना चाहिए, देखें, हमारे करना टक के भी शहीद का नाम वह एकने जाओगे, जाओगे, आपको मालूम है, इस देश में 33,000 से जादा पुलीश, कभी-कभी लोग पुलीश से नफरत कहते हैं, पुलीश वाला कहते हैं, चलो इधर चलो, शाय का नियाम मत रखो, तो गुस्सा आता है, ना, 33,000 पुलीश, देश के नागरीकों की रक्षा के लिए सहीद हुए हैं, आजादी के बाब, हांकडा बहुत बड़ा है, 33,000 उस पुलीश के प्रती, आदर का गवरों का भाव बनना चाहिए, देखिए, समाज जीवन में बदलाव शुरू है, हो जाएगा, पुलीश मेमरेल देखो गे न, तो आपको लगेगा, ये इसा काम होता है, ऐसे करते हैं, करोगे, पका करोगे, चलिए, बहुत-बहुत धन्यवाद आपको, बहुत शुप कामना है,